C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठे पुस्तक का ध्वनी पाठ यह अध्याय दो है एक चरवाले रैखिक समिकरण प्रिष्ट संख्या 36 दो दशमलबचे समिकरणों को सरल रूप में बदलना उदाहरण 16 हल कीजिए 6X जमा एक बटा तीन जमा एक बराबर है X घटा तीन बटा छे हल दोनों पक्षों को 6 से गुणा करने पर 6 से ही क्यूं? ध्यान दीजिए हरों का लस प यानि LCM 6 है 6 कोश्ठक में 6X जमा एक बटा तीन जमा 6 गुणा एक बराबर है 6 कोश्ठक में X खटा तीन बटा छे या दो कोश्ठक में 6X जमा एक जमा छे बराबर है X खटा तीन या 12X जमा दो जमा छे बराबर है X खटा तीन कोश्ठक खटाने पर या 12X जमा आट बराबर है X खटा तीन या 12X खटा एक जमा आट बराबर है खटा तीन या 11X जमा आट बराबर है खटा तीन या 11X बराबर है घटा तीन खटा आट या 11X बराबर है खटा ग्यारां या X बराबर है खटा एक जो की बांचित हल है जांच बायापक्ष यानि LHS बराबर है 6 कोश्ठक में घटा एक जमा एक बटा तीन जमा एक बराबर है घटा 6 जमा एक बटा तीन जमा एक बराबर है घटा पांच बटा तीन जमा तीन बटा तीन बराबर है घटा पांच जमा तीन बटा तीन बराबर है घटा दो बटा तीन दायापक्ष यानि LHS बराबर है कोश्ठक में घटा एक घटा तीन बटा 6 बराबर है घटा 4 बटा 6 बराबर है घटा 2 बटा 3 बायाँ पक्ष यानी LHS बराबर है दायाँ पक्ष यानी RHS जैसा वान्चित था उदाहरण सत्रा हल कीजिए 5X घटा 2 कोष्ठक में 2X घटा 7 बराबर है 2 कोष्ठक में 3X घटा 1 जमा 7 बटा 2 हल कुष्ठक हटाने पर बायाँ पक्ष यानी LHS बराबर है 5X घटा 4X जमा 14 बराबर है X जमा 14 दायाँ पक्ष यानी RHS बराबर है 6X घटा 2 जमा 7 बटा 2 बराबर है 6X घटा 4 बटा 2 जमा 7 बटा 2 बराबर है 6X जमा 3 बटा 2 प्रिष्ट संख्या 37 अतह समीकरण X जमा 14 बराबर है 6X जमा 3 बटा 2 या 14 बराबर है 6X घटा X जमा 3 बटा 2 या 14 बराबर है 5X जमा 3 बटा 2 या 14 घटा 3 बटा 2 बराबर है 5X 3 बटा 2 का पक्षांतरण करने पर या 28 घटा 3 बटा 2 बराबर है 5X या 25 बटा 2 बराबर है 5X या X बराबर है 25 बटा 2 गुणा 1 बटा 5 बराबर है 5 गुणा 5 बटा 2 बराबर है 5 बटा 2 अतह 22 हल है X बराबर है 5 बटा 2 क्या आपने ध्यान दिया कि हमने समी करन को कैसे सरल बनाया? हमने समी करन के दोनों पक्षों को सभी व्यंजकों के हरों के लस प से गुणा किया जांच बाया पक्ष यानि LHS बराबर है 5 गुणा 5 बटा 2 घटा 2 कोश्ठक प्रारंब 5 बटा 2 गुणा 2 घटा 7 कोश्ठक अंत बराबर है 25 बटा 2 घटा 2 कोश्ठक में 5 खटा 7 बराबर है 25 बटा 2 घटा 2 कोश्ठक में खटा 2 बराबर है 25 बटा 2 जमा 4 बराबर है 25 जमा 8 बटा 2 बराबर है 33 बटा 2 दाया पक्ष यानी आरेचेस बराबर है दो, कोश्ठक प्रारंब पांच बटा दो गुणा तीन घटा एक, कोश्ठक अन्त जमा साथ बटा दो, बराबर है दो, कोश्ठक प्रारंब पंद्रा बटा दो, घटा दो बटा दो, कोश्ठक अन्त जमा साथ बटा दो, बराबर है दो गुणा तेरा बटा दो, जमा साथ बटा दो, बराबर है चब्वीस जमा साथ बटा दो, बराबर है तैन तीस बटा दो, बराबर है एलेचेस यथा वान्छित ध्यान दीजिए इस उदाहरण में हमने कोश्ठकों को हटा कर और समान पदों को मिला कर समीकरण सरल बनाया प्रश्णावली 2.5 निम्न रैखिक समीकरणों को हल कीजिए 1. X बटा 2 घटा 1 बटा 5 बराबर है X बटा 3 जमा 1 बटा 4 2. N बटा 2 घटा 3N बटा 4 जमा 5N बटा 6 बराबर है 21 3. X जमा 7 घटा 8X बटा 3 बराबर है 17 बटा 6 घटा 5X बटा 2 4. X घटा 5 बटा 3 बराबर है X घटा 3 बटा 5 पांच, तीन टी घटा दो बटा चार, घटा दो टी जमा तीन, बटा तीन, बराबर है दो बटा तीन, घटा ती छे, एम घटा, एम घटा एक, बटा दो, बराबर है एक घटा, एम घटा दो, बटा तीन प्रिष्ट संख्या 38 निम्न समिकर्णों को सलल रूप में बदलते हुए हल कीजिए साथ, तीन, कोश्ठक में टी घटा तीन, बराबर है पांच, कोश्ठक में दो टी जमा एक आठ, पंद्रा, कोश्ठक में वाई घटा चार, घटा दो, कोश्ठक में वाई घटा नौ, जमा पांच, कोश्ठक में वाई जमा छे, बराबर है शून्ने नौ, तीन, कोश्ठक में पांच जेड घटा साथ, घटा दो, कोश्ठक में नौ जेड घटा ग्यारा, बराबर है चार, कोश्ठक में आठ जेड घटा तेरा, घटा सत्रा दस, शून्ने दशमलव दो, पांच, कोश्ठक में चार एफ घटा तीन, बराबर है शून्ने दशमलव शून्ने पांच, कोश्ठक में दस एफ घटा नौ, दो, दशमलव साथ, रैखिक रूप में बदल जाने वाले समीकरण उदाहरण, अठारा, हल कीजिए, एक्स जमा एक, बटा दो एक्स जमा तीन, बराबर है तीन बटा आठ, हल ध्यान दीजिए, यह समीकरण रैखिक नहीं है, क्योंकि इसके बाएं पक्ष में व्यंजक रैखिक नहीं है लेकिन इसे हम एक रैखिक समीकरण के रूप में बदल सकते हैं हम समीकरण के दोनों पक्षों को कोश्ठक में दो एक्स जमा तीन से गुणा करते हैं कोश्ठक में x जमा 1 बटा 2x जमा 3, गुणा कोश्ठक में 2x जमा 3, बराबर है 3 बटा 8, गुणा कोश्ठक में 2x जमा 3, ध्यान दीजिए, 2x जमा 3, 0 के बराबर नहीं है, क्यूं? कोश्ठक में 2x जमा 3, बाएं पक्ष में निरस्त, यानि कैंसिल हो जाता है, और हमें प्राप्त होता है, x जमा 1 बराबर है 3, कोश्ठक में 2x जमा 3, बटा 8, अब हमें एक रैखिक समीकरण मिला, जिसे हम हल करना जानते हैं, दोनों पक्षों को 8 से गुणा करने पर, 8 कोश्ठक में x जमा 1, बराबर है 3, कोश्ठक में 2x जमा 3, यह चरण वज्र गुणन की प्रक्रिया से भी प्राप्त हो सकता है, x जमा 1, बटा 2x जमा 3, और 3 बटा 8, 8 से निकलती एक रेखा, x जमा 1 की ओर इशारा कर रही है, 2x जमा 3 से निकलती एक रेखा, 3 की ओर इशारा कर रही है, 8x जमा 8, बराबर है 6x जमा 9, यह 8x बराबर है 6x जमा 9 घटा 8, यह 8x बराबर है 6x जमा 1, या 8x गटा 6x बराबर है एक, या 2x बराबर है एक बटा दो, अतह हल, x बराबर है एक बटा दो. जांच बाइपक्ष में अंच एक बटा दो जमा एक बराबर है एक जमा दो बटा दो बराबर तीन बटा दो है बाइपक्ष में हर बराबर है दो एकस जमा तीन बराबर है दो गुणा एक बटा दो जमा तीन बराबर है एक जमा तीन बराबर चार है अतह बायापक्ष बराबर है अंश भाग हर बराबर है तीन बटा दो भाग चार बराबर है तीन बटा दो गुणा एक बटा चार बराबर है तीन बटा आठ अर्थात बायापक्ष यानी LHS बराबर है दायापक्ष यानी RHS प्रिष्ट संख्या 49 उदाहरण 19 अनु तथा राज की वर्तमान आयू का अनुपात चार अनुपात पांच है आठ वर्श बाद उनकी आयू का अनुपात पांच अनुपात छे होगा उनकी वर्तमान आयू ग्याद कीजिये हल, माना की अनू तथा राज की वर्तमान आयू क्रमशह 4X तथा 5X है आठ वर्ष बाद अनू की आयू बराबर है कोश्ठक में 4X जमा आठ वर्ष आठ वर्ष बाद राज की आयू बराबर है कोश्ठक में 5X जमा आठ वर्ष उनकी आयू का अनुपात बराबर है 4X जमा 8 बटा 5X जमा 8 जो दिया है 5 अनुपात 6 अतह 4X जमा 8 बटा 5X जमा 8 बराबर है 5 बटा 6 वज्र गुणन करने पर 6 कोश्ठक में 4X जमा 8 बराबर है 5 कोश्ठक में 5X जमा 8 या 24X जमा 48 बराबर है 25X जमा 40 या 24X जमा 48 घटा 40 बराबर है 25X या 24X जमा 8 बराबर है 25X या 8 बराबर है 25X घटा 24X या 8 बराबर है X अतह अनु की वर्तमान आयू 4X बराबर है 4 गुणा 8 बराबर है 32 वर्ष तथा राज की वर्तमान आयू 5X बराबर है 5 गुणा 8 बराबर है 40 वर्ष प्रश्नावली 2.6 निम्न समीकरणों को हल कीजिए 1.8X घटा 3 बराबर है 2 2.9X बराबर साथ घटा 6X बराबर है 15 3.Z बराबर है 15 बराबर है 4 बराबर है 9 4.3Y जमा 4 बराबर है 2 घटा 6Y बराबर है घटा 2 बराबर है घटा 2 बराबर 5 5. साथ वाय जमा चार बटा वाय जमा दो बराबर है घटा चार बटा तीन 6. हरी और हैरी की वर्तमान आयू का अनुपात पांच अनुपात साथ है अब से चार वर्ष बाद उनकी आयू का अनुपात तीन अनुपात चार हो जाएगा उनकी वर्तमान आयू ग्यात कीजिए साथ, एक परिमय संख्या का हर उसके अंश से आठ अधिक है यदि अंश में सत्रह जोड दिया जाए तथा हर में से एक घटा दिया जाए तब हमें तीन बटादो प्राप्त होता है वह परिमय संख्या ग्यात कीजिए प्रिष्ट संख्या चालीस, हमने क्या चर्चा की? एक, एक बीजिये समीकरण चरों में एक सम्ता होती है यह प्रकट करती है कि सम्ता के, चिन्ध के एक और वाले व्यंजक का मान, उसके दूसरी और वाले व्यंजक के मान के बराबर होता है 2. कक्षा 6, 7 तथा 8 में सीखे जाने वाले समीकरण एक चर वाले रैखिक समीकरण है इन समीकरणों में समीकरण बनाने वाले व्यंजकों में एक ही चर प्रयोग होता है इसके अतिरिक्त ये समीकरण रैखिक होते हैं अर्थात प्रयोग किये गए चर की अधिक्तम घात एक होती है 3. एक रैखिक समीकरण का हल कोई भी परिमय संख्या हो सकती है 4. समीकरण के दोनों पक्षों में कोई रैखिक व्यंजक हो सकते हैं जो समीकरण हमने कक्षा 6 तथा 7 में सीखे उनमें किसी एक पक्ष में केवल संख्या ही होती थी 5. संख्याओं की भाती ही चरों को भी एक पक्ष से दूसरे पक्ष में पक्ष आंतरित किया जा सकता है 6. प्रायह समीकरण बनाने वाले व्यन्जकों को उसे हल करने से पहले सरल बना लिया जाता है 6. आरंभ में कुछ समीकरण रेखिक नहीं होते लेकिन उसके दोनों पक्षों को उप्युक्त व्यन्जकों से गुणा कर रेखिक समीकरण के रूप में बदला जा सकता है 7. रेखिक समीकरणों की उप्योगिता उनके विविद्ध अनुप्रयोगों में है 7. संख्याओं, आयू, परिमापों तथा मुद्रा के रूप में प्रयोग होने वाले सिक्के वनोटों पर आधारित अनेक प्रकार की समस्याएं रेखिक समीकरणों का उप्योग कर हल की जा सकती है 8. यह पाठ यहीं समाप्थ होता है अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनी पुस्तक का पाठ वाचन्स्वर, आकाश आहुजा, तकनीकी समन्वयक, बटिलैंग लिंग्डो, तकनीकी सहायक, मयंकुमार, निर्माण सहयोग, रुची शर्मा, निर्देशन व निर्माण, विमलेश चौधरी, तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत प्रस्तुत